आपने दुनिया का सबसे बड़ा जंगल एमेजोन का नाम तो सुना होगा अगर हम पृत्वी की बात करें तो आमेजन का जंगल हमारे पृत्वी का हाड है मिन्स हमारे पृत्वी का 20 बर्षन ऑक्सिजन आमेजन की जंगल से ही प्रड्यूस होता है आएए जालते हैं आमेजन के देश आ जाते हैं इसके बाद आ जाता है उसियन और इसके बात आज आजाएगा ब्राजिल और ये आप जो देख सकते हैं यह हिस्पे को यह हैं Amazon के जंगल, तो चलिए इस जंगल को अब करीब से जाते हैं, Amazon का जंगल एक नहीं बलकि 9 देसों में फैला हुआ है, इसका सबसे बड़ा भाग, ब्राजिल में 60%, पेरू में 13%, कॉलंबिया में 10%, इसके बाद और भी 5 देसों में फैला हुआ है, क्या आपको पता है, Amazon का जंगल धरती तक पहुची नहीं पाती है, यहां के पिड़ इतने जादा घरे हैं, विस्व का 62% रेन फॉरेस्ट का हिस्सा अकेले Amazon के जंगलों से ही आता है, क्या आपको पता है, Amazon का जंगल का कुल छेतरफा लगवक 5.6 मिलियान स्क्वाइर किलो मीटर है, जो की हमारे भारत देस के कुल छेतरफल से भी जादा है, आप समझ सकने हैं कितना बड़ा जंगल है Amazon का जंगल, जो पूर पृत्वी का लगवक 4% हिस्सा में फैला हुआ है, और क्या आपको पता है, Amazon नदी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा नदी है, अगर पानी की स्टोरेज के बात करें, तो Amazon दुनिया का सबसे बड़ा नदी है, क्या आपको पता है, दुनिया का 20% डीबर Amazon के नदी में जाकर मिलती है, और बारिस के दिनों में जब ये नदी में पूरा पानी स्टोरेज हो जाता है, तो कहीं कहीं नदी की चोड़ाई इतनी जादा बढ़ जाती है, कि नदी के इस उस छोर का पता ही नहीं चलता है, लगता है कि हम कोई ओशियन देख रहे हैं, जिसका छोर पता ही नहीं चलता है, क्या आपको पता है, अमिजन के जंगल में लगभग 17,000 से भी जादा केवल पेड़ के परजाती पाए जाती है, क्या आपको पता है, यहां पर 30,000 से भी जा केवल स्पाइडर की प्रजाती पाई जाती है अब हम बात करते हैं अमेजन के जेंगल में पाई जाने वाले कुछ खतरनाक जीव जन्तु की बुलेट एंड एक ऐसी चीटी है जो बहुत ही छोटी होती है आपने चीटी तो बहुत सारे देखने होगी लेकिन बुलेट एंड जैसे चीटी नहीं देखी होगी यह देखने में बहुत ही छोटा होता है लेकिन इसका डंक बहुत ही खतरनाक होता है इस चीटी का काटना किस बुखार भी आ जाता है इसलिए इसे बुलेट एंड चेटी कहा जाता है ये अमिजन के जंगल में बहुत ही ज्यादा मात्रा में पाये जाता है चेटक सुनरी रंग के या मेड़क देखने में बहुत ही आकरसक लगता है लेकिन एक मेड़क में लगवक 10 लोगों को मारने लायक जहर पाये जाता है या कई कलर में पाये जाता है और ये बारी सों के दिनों में सबसे ज्यादा दिखाई देती है अस्थानिये लोग या तूरिस्ट यहां जब घुमने जाते हैं तो यहां तो यहां इस मेड़क को देखते ही बहुत दूर हो जाते हैं क्योंकि यह मेड़क बहुत ही ज्यादा जहरीला होता है जिसमें एक ही जगा कई बड़े-बड़े साफ जंगलों में खुमते रहते हैं और इंसानों को डारेक्ट ही निगल जाते हैं लेकिन रियलिटी में अमिजन के जंगल में इतना जादा बड़ा एनोकॉंडा नहीं पाया जाता है अमिजन के जंगल में एनोकॉंडा साफ पाया जाता है लेकिन उसकी लंबाई लगवा 30 फीट से 40 फीट होती है जिसका जहर तो नहीं होता है लेकिन ये बहुत ही खतनाक होता है ये छोटे बड़े जानोर को निगल के ही खा लेता है और ये एक बार अगर कोई जामनार को न इसी नदी है जिसका टेंपरिचर लगवक 110 दिग्री संडिग्रेट है जिसमें कहीं कहीं पानी उबलता हुआ भी दिखाई देता है यहां का पानी बहुत ही ज्यादा गर्म होता है यहां का कुछ जंजाती लोग अगर किसी जंजाती के वासी की मौत हो जाती है तो यह उस जलाने और दफनाने के बज़ा यह इस नदी में बोडी को डाल देता है कुछ जंजातियों का मानना है इस नदी को स्वर्ण का द्वार भी कहा जाता है फाइफ अमिजन के जंगल में सबसे खतरनाग जानवर घूनी जगवार को माना जाता है यह एक परकार का तिनवा का प खतरनाग होता है इसका साइज बहुत ही बड़ा होता है और इसका किवल पंक की लंबाई तीन फिट से भी जादा होती है इसका वजन पांथ से छे कीलो तक होता है और यह अपने वजन से दुगना वजन अपने पंजों में पकड़ कर उड़ सकता है जिसके कारन यह इसका फैवरिट सिकार बंदर माना जाता है और यह बड़े जानुर के बच्चों को सिकार भी करता है यह बहुत ही खतनाक होता है लेकिन यह प्रचाती आप धिरे धिरे लुप्त हो रही है दोस्तों तो कैसा लगा आपको यह अमिजन का जंगल कॉमेंट करके जुरूर बताएं कि बेल आइकोन को भी प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर आने वाले वीडियो कोई भी आप मिस ना कर ओकी दोस्तों तब तब तब